अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक खैर खैरियत से होंगे। अच्छा जनाब, इस वीडियो में जो चीज़ हम डिस्कस करेंगे वो है इंटरप्रिटेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। ठीक है जी, मैं यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ, हम जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है interpretation interpretation of financial interpretation of financial statements. अच्छा, ये जो टॉपिक है ना, ये आ, हर तरह की क्वालिफिकेशन के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और इंटरप्रिटेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का टॉपिक चाहे ओ लेवल्स हो, ए लेवल्स हो, सी ए हो, ए सी सी हो, आई सी एम ए हो, हर जगह किसी न किसी लिहाज से पूछा जाता है। अब इंटरप्रिटेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का मतलब यह है कि जो आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स होते हैं उसको आप इंटरप्रेट कैसे करोगे, उसको पढ़ोगे कैसे। सर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स क्या होता है? आसान लफ्जों में स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन और statement of profit and loss. इसके अलावा भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में दूसरी चीज़ें आती हैं, लेकिन ये दो मेन कॉमन चीज़ें हैं जो हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का हिस्सा बनती हैं। ये जो दो चीज़ें होती हैं, स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन पर आपके पास एसेट्स होते हैं, लायबिलिटी है और कैपिटल है। स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट और लॉस अकाउंट पर इनकम्स है और एक्सपेंसेस हैं। अच्छा, ये याद रहे कि इंटरप्रिटेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट के कुछ और लेक्चर्स भी मेरे डिटेल में हैं। इस पर्टिकुलर लेक्चर में मैं पूरा जो टॉपिक है वो कोशिश करूंगा कि कम से कम टाइम में ब्रीफली इसको कवर कर कर आप लोगों के साथ गो थ्रू करवा कर और कंप्लीट करवा दूं, और मैं कुछ चीज़ें जो है वो डिटेल में भी समझा दूंगा, लेकिन अगर बहुत डिटेल में चीज़ें समझनी हो तो सेपरेट लेक्चर्स भी मौजूद हैं। तो ये जो हमारे स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन होते हैं और statement of profit and loss account होती है, हम इसकी इंटरप्रिटेशन सीख रहे हैं, यानी कि जितने इस पर एसेट्स लिखे हैं, जितनी लाइबिलिटी लिखी है, जितनी कैपिटल की वैल्यू लिखी है, क्या वो ठीक वैल्यू है या नहीं, जितना कंपनी प्रॉफिट कमा रही है क्या वो प्रॉफिट अच्छा है, मुनासिब है, बुरा है, कैसा है। अच्छा, अब हमें ये समझना होगा कि आखिर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के यूजर्स कौन होते हैं, यानी कि कौन लोग फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो है वो इस्तेमाल करते हैं। तो हम ये देखते हैं कि हमारे पास यूजर्स कौन होते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट के, फाइनेंशियल स्टेटमेंट किन लोगों के लिए आ, कौन लोग यूज करते हैं, वो लोग इन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को क्यों यूज करते हैं। क्योंकि अगर हमें ये पता चल गया कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट कौन यूज करता है तो वही उसकी इंटरप्रिटेशन में भी इंटरेस्टेड लोग होंगे। तो मुख्तलिफ पार्टीज हैं, कुछ पार्टीज में यहाँ पे लिख देता हूँ। एक हो सकते हैं आपके इन्वेस्टर्स, इन्वेस्टर्स, and potential investors ठीक है? इन्वेस्टर्स एंड पोटेंशियल इन्वेस्टर्स अच्छा सर, सबसे पहले तो ये बताएँ कि इन्वेस्टर्स में और पोटेंशियल इन्वेस्टर्स में क्या फ़र्क है? देखिए इन्वेस्टर्स का मतलब वो लोग जिन्होंने आपके बिज़नेस में पैसा लगाया हुआ और पोटेंशियल इन्वेस्टर्स का वो मतलब मतलब है कि जो लोग आपके बिज़नेस में पैसा लगाने का सोच रहे हैं या लगा सकते हैं। सर, ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स क्यों यूज़ करते हैं? देखिए, ये लोग फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स इसलिए यूज़ करते हैं ताकि इनको पता चले कि कंपनी कितना प्रॉफिट कमा रही है, कंपनी का सेल्स रेवेन्यू क्या है, कंपनी में अगर इन्वेस्टमेंट करी जाएगी तो कुछ कमाएँगे ये लोग या नहीं कमाएँगे। कंपनी के कितने सारे एसेट्स हैं, क्योंकि जितने ज़्यादा एसेट्स होंगे उतना अच्छा होगा। कंपनी की कितनी कम लाइबिलिटीज हैं, क्योंकि जितनी कम लाइबिलिटीज होंगी उतना बेनिफिशियल होगा। तो ये पहली पार्टी होती है जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में इंटरेस्टेड होती है। दूसरा आपके लेंडर्स होते हैं, यानी कि वो लोग होते हैं जो आपके बिज़नेस को उधार देते हैं। सर, ये लोग क्यों हमारे बिज़नेस में इंटरेस्टेड होते हैं या फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पढ़ने में इंटरेस्टेड होते हैं? देखिए, ये वो लोग हैं जिन्होंने आपको उधार दिया हुआ अब अगर आपकी कंपनी लॉसेस कर रही होगी तो ज़ाहिर है आप इनका उधार भी शायद वापस ना कर पाओगे और ये कंसर्न हो जाएँगे कि भाई हमारे पैसे हमें कैसे वापस करोगे। और अगर आपकी कंपनी प्रॉफिट में होगी तो शायद ये ज़्यादा या मजीद आपको कभी उधार चाहिए होगा तो वो देने के लिए भी तैयार हो जाएँगे। तीसरी आपकी जो कंसर्न पार्टी हो सकती है वो हो सकती है आपके एम्प्लॉयज़ यानी कि जो लोग आपके बिज़नेस में काम करते हैं। सर, ये क्यों कंसर्न होते हैं? देखें, अगर आपका बिज़नेस प्रॉफिटेबल बिज़नेस होगा तो वो चलता रहेगा और उसकी गोइंग कंसर्न में कोई मसला नहीं होगा, यानी कि नज़र आ रहा होगा कि ये कंपनी प्रॉफिट्स में और चलती रहेगी और अपना बिज़नेस करती रहेगी तो वो वहाँ पर खुशी खुशी काम भी कर सकते हैं। लेकिन अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स देखकर इनको ये पता चला कि कंपनी लॉसेस में है और कंपनी जो है वो डूब सकती है, ख़त्म हो सकती है, बैंकरप्ट हो सकती है, तो इनको कहीं और नौकरी ढूंढनी होगी, इसलिए ये आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में इंटरेस्टेड होते हैं और हर वक्त आपका प्रॉफिट, इनकम, एक्सपेंसेस को देख रहे होते हैं। इसी तरह से आपके सप्लायर्स हैं। सप्लायर्स वो लोग होते हैं जो उधार पर मुझे चीज़ें बेचते हैं, जिनसे मैं परचेजेस करता हूँ। इनके लिए मैं इनका एक कस्टमर हूँ। तो ये सप्लायर्स हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स इसलिए देखते हैं ताकि इनको ये पता चले कि हमसे ये लॉन्ग टर्म या फ्यूचर में बिजनेस कर सकेंगे या नहीं। अगेन बहुत सारे सप्लायर हमें उधार पर चीज़ें देते हैं, उधार पर गुड्स बेचते हैं और इनको मुझे बाद में पैसे पे करने होते हैं। तो इनको ये भी पता चल जाता है कि किसी कंपनी को उधार देना चाहिए या नहीं, क्या वो उधार वापस कर सकेगी या नहीं। इस तरह से एक और चीज़ होती है कस्टमर्स। कस्टमर्स यानी कि जिन लोगों को मैं चीज़ें बेचता हूँ। अब अगर मैं कहीं से चीज़ें खरीदता हूँ और मुझे पता है उस कंपनी के हालात सही नहीं है तो मुझे कोई ऑल्टरनेट वेंडर ढूंढना होगा। यानी कि मुझे ये पता होगा कि यार ये कंपनी खतरे में और कभी भी डूब सकती है, कभी भी बंद हो सकती है, तो फिर मैं अपना माल कहाँ से खरीदूँगा। अगर मैं कस्टमर बनकर सोचूं तो मैं ये सोचूँगा कि यार ये अगर कंपनी बंद हो गई तो मुझे कहीं ऑल्टरनेटिव भी रखना है।
इसके अलावा आपके पास जो गवर्नमेंट है और गवर्नमेंट की एजेंसीज हैं, वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होती हैं क्योंकि इनको पता चलता है कि जो प्रॉफिट कमाने वाली कंपनीज हैं, उनसे कितना टैक्स आ रहा है और किस तरह से टैक्स वो कमा सकेंगी। जनरल पब्लिक इंटरेस्टेड हो सकती है। जनरल पब्लिक जो है वो इसलिए इंटरेस्टेड हो सकती है क्योंकि उनको ये पता चलेगा कि भाई हमारे इर्द गिर्द में जो फैक्ट्री है वो कितने लॉन्ग टर्म तक चलती रहेगी या बंद हो जाएगी, अगर कोई कम्युनिटी में या लोकेलिटी में कोई इंडस्ट्री है, कोई कंपनी है, कोई फर्म है। लेकिन ये इतने ज़्यादा इंटरेस्टेड शायद नहीं होंगे। और फिर होगी कंपनी की मैनेजमेंट, यानी कि जो लोग कंपनी चलाते हैं, जाहिर सी बात है वो बहुत ज़्यादा कंसर्न होंगे, इसलिए क्योंकि कंपनी जितना अच्छा चलती रहेगी उतने इनको ज़्यादा बोनस मिलेंगे, उनको इतना ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो ये कुछ पार्टीज हैं जो आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में जो है ना वो इंटरेस्टेड होती हैं। अच्छा अच्छा अब हम इंटरप्रिटेशन किस तरह से करते हैं अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की? हम मुख्तलिफ फाइनेंशियल रेशोज कैलकुलेट करते हैं। हम मुख्तलिफ फाइनेंशियल रेशोज कैलकुलेट कर कर अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को इंटरप्रेट करते हैं, समझते हैं, समझने की और पढ़ने की कोशिश करते हैं। इन रेशो से हमें बहुत सारी बातें पता चलती हैं। सच एज इन रेशो से हमें ये पता चलता है कि कंपनी की जो परफॉर्मेंस है over a period of time कैसी रही है। यानी कि हम ये देख सकते हैं कि भाई as compare to previous year, as compare to, अभी मैं रेशोज कैलकुलेट कर कर आपको सिखाऊंगा, लेकिन रेशोज की मदद से आपको पता चलता है कि प्रीवियस ईयर से इस साल आपकी परफॉर्मेंस कितनी अच्छी हो गई है या कितनी बुरी है, या आप बेहतर कर रहे हो या बुरा कर रहे हो। दूसरा, रेशोज की मदद से आप अपने कॉम्पिटिटर्स से अपना कंपैरिजन कर सकते हो, यानी कि जो सेम काम करने वाली दूसरी कंपनीज हैं उनसे अपनी परफॉर्मेंस को कंपेयर करते हो और ये देखते हो कि मैं बेहतर हूँ या मैं बुरा हूँ किसी और कंपेटिटर से। आप ये देखते हो कि इंडस्ट्री से कंपैरिजन में मेरी परफॉर्मेंस कैसी है। जब मैं इंडस्ट्री की बात करता हूँ तो मैं ओवरऑल सारी कंपनीज की बात करता हूँ। इसकी अलग अलग मिसालें हम जो है वो देखते रहेंगे, लेकिन हम रेशियोज कैलकुलेट करते हैं ताकि हम अपनी परफॉर्मेंस पिछले साल से, हम अपनी परफॉर्मेंस हमारे कंपेटिटर से और हम अपनी परफॉर्मेंस इंडस्ट्री से कंपेयर कर सकें। इंडस्ट्री यानी कि इंटायरिटी में सारे लोग। अच्छा, रेशियोज जो है वो बहुत सारी तरह से कैलकुलेट होते हैं और रेशियोज को बहुत सारे मुख्तलिफ तरीकों से, मुख्तलिफ टाइप्स से बांटा जाता है। कुछ जो उसमें से रेशियोज को तकसीम करने की टाइप्स हैं, यानी कि फाइनेंशियल रेशियोज को पढ़ने या फाइनेंशियल रेशियोज की आप कह लें कि कैटेगरीज जो हैं, अगर मैं डिफरेंट कैटेगरीज की बात करूं तो हम फाइनेंशियल रेशियोज को मुख्तलिफ कैटेगरीज में बांट सकते हैं। और वो इंपॉर्टेंट जो कैटेगरीज जो मैं यहाँ पे लिस्ट कर देता हूँ जो हो सकती हैं वो ये हो सकती हैं कि या तो मैं बोलूँ कि भाई कुछ रेशियोज प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज होता है। सर ये प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज क्या करते हैं या ये प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज कौन से होते हैं? प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज वो रेशियोज होते हैं जो कंपनी के प्रॉफिट्स को इंटरप्रेट करते हैं, यानी कि आपको ये चेक कर कर बताते हैं कि कंपनी का जो प्रॉफिट है in comparison to other companies कितना अच्छा है। और जब मैं प्रॉफिट की बात करता हूं तो मैं नेट प्रॉफिट, ग्रॉस प्रॉफिट दोनों से रेलेवेंट कुछ रेशियोज कैलकुलेट करता हूं। इसमें कुछ ऐसे रेशियोज भी आते हैं जिसको हम ये कहते हैं कि आप अपनी इन्वेस्टमेंट पर कितना परसेंट रिटर्न कमा रहे हो, and so on so forth.
इसके बाद जो अगली टाइप रेशियोज की है, अच्छा ये सारे रेशियोज मैंने सेपरेट वीडियोस में डिटेल्स में भी डिस्कस किए हुए हैं। ये एक रिवीजन सॉर्ट ऑफ वीडियो है या उनके लिए अच्छी वीडियो जिनके पास कम टाइम है और जल्दी से रिकैप करना चाहते हैं रेशियोज को। अगली चीज़ है हमारी लिक्विडिटी रेशियोज। लिक्विडिटी का मतलब ये होता है कि कितनी आसानी से आप अपनी लायबिलिटी पे कर पाओगे, आप अपना उधार पे कर पाओगे। लिक्विडिटी रेशियो हर कंपनी का एक बहुत अच्छा रेशियो होना चाहिए। लिक्विडिटी में कंपनी को प्रॉब्लम ना होना नहीं होना चाहिए। लिक्विडिटी को मैं दूसरे लफ्जों में समझाता हूँ। मिसाल के तौर पर अगर मैं बोलता हूँ कि यार मेरे पास हज़ार रुपए पड़े हुए हैं और मेरे उधार जो है ना वो पचास रुपए के ही हैं, तो अगर मैं पचास का उधार पे कर दूंगा फिर भी मेरे पास साढ़े नौ सौ बच जाएंगे, यानी कि मेरी पोजीशन अच्छी पोजीशन है। इसके अगेंस्ट जैसे एक बंदा है उसकी जेब में हजार रुपए, लेकिन उसके पास जो है ना लोगों का तीन चार पांच हजार रुपए का उधार चढ़ा हुआ है, तो वो हजार रुपए से वो उधार चुका भी देगा फिर भी वो नेगेटिव वैल्यू में ही रहेगा। इसके अलावा कुछ रेशियोज कहलाते हैं डेट रेशियोज, जिसमें आप ये देखते हो कि कंपनी का डेट स्ट्रक्चर कैसा है, यानी कि कंपनी की फाइनेंसिंग क्या इक्विटी से हुई हुई है या डेट से हुई हुई है, यानी कि बिजनेस में ओनर खुद पैसा लेकर आए हैं या उधार जो है उसकी जो परसेंटेज है वो ज्यादा है। फिर कुछ इन्वेस्टर रेशियोज होते हैं जिनकी बेसिस पर इन्वेस्टर्स जो है वो डिसाइड करते हैं कि हमें किसी पर्टिकुलर कंपनी में इन्वेस्टमेंट करनी है या इन्वेस्टमेंट नहीं करनी। तो ये तो मैंने कैटेगरीज लिख दी मुख्तलिफ रेशियोज की। मैं अब इनको एक्सप्लेन करूंगा और ब्रीफली एक्सप्लेन करूंगा और डिटेल एक्सप्लेनेशन जैसे कि मैंने बार बार आपको बताया कि एक सेपरेट वीडियो में शामिल है। अच्छा, तो हम एक काम करते हैं कि सबसे पहले जो हम रेशियोज की कैटेगरी को डिस्कस करते हैं वो कर लेते हैं हम अपने प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज। ठीक है जी, सबसे पहले हम लोग प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज जो है उसको देख लेते हैं कि हमारे प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज क्या होते हैं। देखिए प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज जो है ना उसमें सबसे जो कॉमन रेशियो है वो एक रेशियो कहलाता है return on investment, return on investment का रेशियो। ठीक है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट का रेशियो। अच्छा, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट के रेशियो की दो क्लासिफिकेशंस होती हैं। एक रेशियो कहलाता है रिटर्न, ये फॉर्मूला जरूर आप लिख लीजिएगा, एक कहलाता है रिटर्न ऑन इक्विटी, एक फॉर्मूला कहलाता है return on equity. Sir return on equity कैसे कैलकुलेट होता है? रिटर्न ऑन इक्विटी कैलकुलेट होता है profit after tax, profit after tax divided by share holders equity. Sir क्या ये आप अभी हमें समझाओगे? बिल्कुल मैं समझाऊंगा, लेकिन पहले आप इसका फॉर्मूला लिख लें कि हमारे पास रिटर्न ऑन इक्विटी कैलकुलेट होता है profit after tax divided by share holders equity से। रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट का एक और तरह का रेशियो होता है जिसको हम कहते हैं रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड। दूसरी टाइप का जो रेशियो होता है वो कहलाता है रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड। ठीक है, दूसरी तरह का जो रेशियो होता है वो कहलाता है रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और ये कैलकुलेट होता है as profit before profit before interest profit before interest and tax profit before interest and tax divided by capital employed. Again मैं कहूँगा अभी आप इस रेशो के फॉर्मूले को लिख लें, फिर हम इसको डिस्कस भी करते हैं। तो सबसे कॉमन प्रॉफिटेबिलिटी में रेशो कौन सा है? रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट और उसकी दो टाइप्स क्या है? Return on equity return on equity कैसे कैलकुलेट होता है? Profit after tax divided by share holders equity और दूसरा है रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड का फॉर्मूला है profit before interest and tax divided by capital employed की वैल्यू अच्छा इसके अलावा दूसरा जो प्रॉफिटेबिलिटी में कॉमन रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट्स की एक टाइप आती है, और वो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट्स की एक और टाइप है जो कि कॉमन नहीं है इतनी ज़्यादा, लेकिन फिर भी कैलकुलेट कभी कभी करी जाती है, और वो है आपकी return on assets return on assets अच्छा सर रिटर्न ऑन एसेट्स कैसे कैलकुलेट किया जाता है? रिटर्न ऑन एसेट्स का जो फॉर्मूला होता है वो होता है profit before interest and tax PBIT PBIT का मतलब profit before interest and tax divided by assets of the company जितने भी एसेट्स हैं किसी पर्टिकुलर कंपनी में, उससे इसको डिवाइड कर दिया गया। ये हम डिस्कस करते हैं कि ये किस तरह से कैलकुलेट होते हैं, क्या होते हैं। सर प्रॉफिटेबिलिटी की क्या कोई और टाइप भी होती है? हाँ प्रॉफिटेबिलिटी में कुछ और रेशियोज भी कॉमन है, जिसमें से एक और टाइप देखें, एक तो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट एक टाइप थी, उसमें मैंने तीन कैटेगरीज बना दी। एक और आप कह सकते हो कि प्रॉफिट ओवर सेल्स के कुछ रेशियोज होते हैं profit divided by sales profit divided by sales के कुछ रेशियोज होते हैं और इन प्रॉफिट डिवाइडेड बाय सेल्स के रेशियोज में आपके पास जो दो कॉमन रेशियोज होते हैं, दो से तीन, उसमें से एक आपका होता है नेट प्रॉफिट परसेंटेज या net profit margin net profit percentage या नेट प्रॉफिट मार्जिन कैलकुलेट कैसे होता है? कैलकुलेट होता है एज नेट प्रॉफिट कैलकुलेट होता है as net profit divided by sales revenue net profit divided by sales revenue multiplied by hundred percent या हंड्रेड ठीक है ना? अच्छा दूसरा आपके पास ग्रॉस प्रॉफिट का होता है ग्रॉस प्रॉफिट परसेंटेज अच्छा सर ग्रॉस प्रॉफिट परसेंटेज या ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन भी इसको कहते हैं, वो कैलकुलेट होता है as gross profit gross profit divided by sales revenue फिर एक और मार्कअप वगैरह का रेशियो भी होता है, उसको भी हम वक्त के साथ साथ डिस्कस कर लेंगे। ठीक है ना? मैं अभी सिर्फ़ और सिर्फ़ रेशियोज की एक लिस्ट बना रहा हूँ और ये फॉर्मूले आप सारे प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज में कैलकुलेट करेंगे। जब आपको सवाल बोलेगा कि प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज कैलकुलेट करो तो ये रेशियोज आ सकते हैं। इसके अलावा एक और रेशियो जो प्रॉफिटेबिलिटी, देखिए अभी मैं प्रॉफिटेबिलिटी पर ही हूँ। प्रॉफिटेबिलिटी में एक और रेशियो कैलकुलेट होता है कभी कभी जो कहलाता है कॉस्ट ओवर सेल्स का रेशियो। ये भी हम देख लेते हैं कि कॉस्ट ओवर सेल्स का रेशियो क्या होता है। इसके बाद एक और रेशियो कभी कभी कैलकुलेट होता है, वो कहलाता है एसेट टर्नओवर। क्या कहलाता है? एसेट एसेट टर्न over, asset turnover. अच्छा सर, एसेट टर्नओवर रेशियो कैसे कैलकुलेट होता है? एसेट टर्नओवर रेशियो कैलकुलेट होता है as sales revenue, sales revenue divided by capital employed, sales revenue divided by capital employed. अब ये जो रेशियोज मैंने यहाँ तक आप लोगों के लिए लिख लिए हैं, इन रेशियोज को हम जरा थोड़ा सा डिटेल में चलकर देखते हैं। उसके बाद फिर हम अपनी लिक्विडिटी और सारे जो दूसरे दीगर रेशियोज हैं उनकी बातें करेंगे, ठीक है ना। हमने अभी प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज यानी कि कंपनी को प्रॉफिट को एनालाइज करने के लिए जो कॉमन रेशियोज हैं उनको यहाँ पर आइडेंटिफाई कर लिया कि भाई ये तीन चार पांच कॉमन रेशियोज हैं जो आप कैलकुलेट कर सकते हो। अब चले जरा इसको न्यूमेरिकली कैलकुलेट करते हैं और कुछ हद तक इंटरप्रेट करते हैं। आपसे गुजारिश ये है कि यहाँ पर जो बातें लिखी हुई हैं वो आपने कॉपी कर कर और उसके बाद फिर आपने आगे बढ़ना है। अच्छा, अब हम आगे चलते हैं और हम जो है वो लेट से एक एग्जाम्पल लेते हैं जिससे ये ऊपर दिए गए रेशियोज को समझा जा सके। अच्छा देखिए, जब कंपनी बनती है तो कंपनी क्या करती है, कंपनी बहुत सारे एसेट्स परचेज करती है, ठीक है ना। और हमें एक अकाउंटिंग इक्वेशन पता है, assets is equals to capital plus liability. तो लेट से एक कंपनी के पास बहुत सारे एसेट्स हैं, कुछ नॉन करंट एसेट्स हैं, कुछ करंट एसेट्स हैं, बहुत सारी चीजें हैं कंपनी के पास जिससे कंपनी बिजनेस कर रही है। तो कंपनी के नॉन करंट और करंट एसेट्स जो हैं वो लेट से टोटल फाइव हंड्रेड थाउजेंड के, ऐसे ही मिसाल ले रहा हूँ, सही है। अच्छा, अब क्या होता है कि कंपनी को ये जो एसेट्स परचेज करने होते हैं, इन एसेट्स में नॉन करंट एसेट्स में लैंड है, बिल्डिंग है, मशीनरी है, व्हीकल है, करंट एसेट्स में स्टॉक है जिसको हम इन्वेंट्री भी कहते हैं, ट्रेड रिसीवेबल्स हैं। ये सारे एसेट्स परचेज करने के लिए या इनकी फंडिंग के लिए पैसा चाहिए होता है। वो पैसा कहाँ से आता है? वो पैसा या तो इक्विटी की तौर पर आता है। इक्विटी का मतलब क्या है? इक्विटी का मतलब ये है कि शेयर होल्डर खुद इन्वेस्टमेंट करे बिजनेस में, यानी कि ये कहलाती है शेयर होल्डर्स इन्वेस्टमेंट। या आप कह सकते हो कि अगर कोई इंडिविजुअल है जो बिजनेस कर रहा है तो वो अपने घर से जो पैसा लेकर आया है उसको हम इक्विटी कहते हैं। इक्विटी का आसान लफ्जों में मतलब होता है कि ओनर की अपनी इन्वेस्टमेंट, यानी कि ये जो पांच लाख रुपए हैं, एज्यूम कर लो कि चार लाख रुपए ओनर अपने घर से लेकर आया था। भाई आप कभी भी बिजनेस स्टार्ट करोगे, कोई भी शॉप स्टार्ट करोगे लेट से, या कोई भी आप बुटीक स्टार्ट करोगे, कोई भी बिजनेस स्टार्ट करोगे, तो ऑफिस लोगे, ऑफिस में इक्विपमेंट्स होंगी, ऑफिस में इन्वेंट्री होगी, ऑफिस में नॉन करंट एसेट्स में फॉर एग्जांपल वैन या व्हीकल होगी जो कि कुछ छोटे मोटी चीजों को डिलीवर कर सके, तो उसके लिए पैसा चाहिए होगा ना। तो वो एसेट्स परचेज करने के लिए चार लाख रुपए इक्विटी की फॉर्म में आए। ये जो इक्विटी होती है ना, ये ओनर की अपनी इन्वेस्टमेंट होती है, शेयर होल्डर की अपनी इन्वेस्टमेंट होती है, शेयर होल्डर्स कंपनी की टर्म्स है, और ओनर्स इन्वेस्टमेंट भी मैं लिख देता हूँ। अगर कोई इंडिविजुअल खुद अपना बिजनेस कर रहा है तो वो पैसा जो वो घर से लेकर आया है वो हमारे पास इक्विटी कहलाती है।
लेकिन इक्विटी से सिर्फ और सिर्फ काम नहीं चलता, कभी कभार आपको लॉन्ग टर्म लोन्स भी लेना पड़ते हैं। मिसाल के तौर पर आप बैंक के पास गए और बैंक को आपने बोला कि भाई मुझे तीन साल, चार साल, पाँच साल के लिए लोन चाहिए क्योंकि मुझे बिजनेस करना होगा। तो लेट से कंपनी ने जो है वो बैंक लोन भी लिया हुआ है क्योंकि कंपनी को टोटल पाँच लाख रुपए के एसेट्स की जरूरत थी, चार लाख तो उन्होंने खुद ले आया। एज्यूम कर लो कि एक लाख रुपए जो है उसका मैंने लोन ले लिया, तो इसका मतलब ये हो गया कि पांच लाख रुपए कंपनी में इन्वेस्टेड है और उन पांच लाख रुपयों से कंपनी ने जो है वो मुख्तलिफ एसेट्स खरीदे हुए और कंपनी बिजनेस कर रही है। ये जो इक्विटी वाला हिस्सा है ये कौन सा हिस्सा है? ये वो हिस्सा है जो ओनर अपने घर से खुद लेकर आया है। और ये जो लॉन्ग टर्म लोन वाला हिस्सा है, ये बैंक लोन वाला हिस्सा है, ये वो हिस्सा है जो कंपनी ने या ओनर ने उधार लिया है किसी से। अच्छा, जब हम उधार लेते हैं तो उस पर हमें इंटरेस्ट पे करना पड़ता है। तो मिसाल के तौर पर अगर मैंने लॉन्ग टर्म लोन लिया एक लाख रुपए का, तो मुझे लेट से बैंक ने बोला है कि भाई आप इस पे दस परसेंट हमें जो है वो इंटरेस्ट पे करोगे, आप हमसे उधार लेकर जा रहे हो, इस उधार के बदले दस परसेंट का इंटरेस्ट पे करोगे, चाहे आप कमाओ ना कमाओ। और ऐसा ही बैंक लोन में होता है, चाहे आप कमाओ चाहे आप ना कमाओ, आपने जो है वो बैंक वाले को लाख पे दस परसेंट यानी कि दस हजार रुपए का इंटरेस्ट लाजमी तौर पर पे करना है हर साल, और वो इसकी फाइनेंसिंग कॉस्ट कहलाएगी, यानी कि लोन लेने के बदले जो आपने उसको पैसे दिए। अच्छा, फिर क्या हुआ, फिर जो है वो कंपनी सेट हो गई, कंपनी में जो है ये कंपनी का स्ट्रक्चर है, ठीक है ना। कंपनी का स्ट्रक्चर क्या है, कंपनी में इक्विटी है, कंपनी में लॉन्ग टर्म लोन है, कंपनी चलना शुरू हो गई। अच्छा, यहाँ पर मैं जो है वो एक काम करता हूँ कि एक रेलेवेंट रेशो जो बाद में आपको कैटेगरी वाइज तो डिस्कस करवाना है मुझे, लेकिन क्योंकि यहाँ पर आ सकता है, ये यहाँ पर मौजूद है, तो उसकी एक ब्रीफ सी झलक दे देता हूँ। देखिए, हम कंपनीज के लिए एक रेशो कैलकुलेट करते हैं जिसका नाम होता है डेट टू इक्विटी रेशो। क्या? Debt to equity ratio. Debt to equity ratio जो है ना वो कंपनी के डेट और इक्विटी की कॉम्पोजिशन बताता है, यानी कि कंपनी में कितना डेट है, कितना उधार है और कितना उसमें इक्विटी है। अच्छा, डेट टू इक्विटी रेशो जो है इसको हम गेयरिंग भी कहते हैं। तो कहीं पर किसी सवाल में देखो कि गेयरिंग लिखा हुआ है, किसी सवाल में लिखो कि डेट टू इक्विटी रेशो लिखा हुआ है, तो एक ही बात है। अब आप एक काम करो ना, आप एक काम करो कि देखो कंपनी टोटल पांच लाख रुपयों से चल रही है, चार लाख रुपए ओनर लेकर आया, तो चार लाख को जरा डिवाइड करो, चार लाख को डिवाइड करो टोटल वैल्यू से, यानी कि पांच लाख से, तो कितना परसेंट बनता है सर? अस्सी परसेंट बनता है। और अस्सी परसेंट मतलब सौ परसेंट, अगर ये अगर सौ परसेंट पैसों से कंपनी चल रही है, अगर पांच लाख रुपए से कंपनी चल रही है और वो सौ परसेंट पैसे हैं, तो पांच लाख का अस्सी परसेंट कैसे कैलकुलेट किया? चार लाख डिवाइडेड बाय पांच लाख मल्टीप्लाइड बाय वन हंड्रेड, तो एटी परसेंट आया। अस्सी परसेंट पैसे कंपनी चलाने के लिए ओनर खुद लेकर आया है, और एक लाख डिवाइडेड बाय पांच लाख इंटू सौ परसेंट करोगे तो ये आएगा बीस परसेंट। बीस परसेंट पैसे उसने कैसे लिए हैं? बीस परसेंट पैसे उसने उधार पर लिए हैं।
देखो ये जो पाँच लाख रुपए के कंपनी में एसेट्स हैं, ये पाँच लाख रुपए के एसेट्स परचेज करने के लिए चार लाख रुपए ओनर खुद अपनी जेब से लेकर आया है, घर से लेकर आया और उसने कंपनी में लगाया है और एक लाख रुपए का उसने उधार लिया है। तो टोटल पाँच लाख में से चार लाख चार लाख डिवाइडेड बाय पाँच लाख इंटू हंड्रेड एटी परसेंट बनता है, अस्सी परसेंट पैसा ओनर खुद लेकर आया है और बीस परसेंट पैसा कंपनी में उसने उधार या लोन के ज़रिए लिया है। इसका मतलब इसका मतलब जरा इस, इसको जरा और इस तरह से सोचो कि अगर कंपनी में सौ रुपया, अगर कंपनी में सौ रुपया है तो एटी ओनर का है, ट्वेंटी उधार का है। अगर कंपनी में दो सौ रुपया है तो डबल कर दो, वन सिक्सटी ओनर का है और चालीस उधार का है। अगर कंपनी में तीन सौ रुपया है तो तीन सौ में से दो सौ चालीस ओनर का है और सिक्सटी उधार का है। ऐसे चल रहा है ना? यानी कि यानी कि हर सौ में से, हर सौ रुपए में से, हर सौ रुपए में से अस्सी की इक्विटी है और बीस का उधार है। हर सौ रुपए में से अस्सी की इक्विटी है और बीस का उधार है। तो पाँच लाख रुपए में से चार लाख रुपए ओनर खुद लेकर आया है और एक लाख रुपए का उधार है, यानी कि पाँच लाख में से अस्सी परसेंट पैसा उसका अपना लगा हुआ है बिज़नेस में और बीस परसेंट उधार लेकर आया है। यही हम डेट टू इक्विटी या गियरिंग रेशियो में कैलकुलेट करते हैं। गियरिंग या debt to equity ratio calculate करने के दो तरीके होते हैं। पहला तरीका पहला तरीका पहला तरीका long term loan long term loan divided by long term loan divided by equity. पहला तरीका क्या है? Long term loan divided by equity. ठीक है? दूसरा तरीका दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका है long term loan divided by long term loan plus equity. ठीक है? दूसरा तरीका क्या है? Long term loan divided by long term loan plus equity. Sir हम सवालों में कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे? अगर कुछ स्पेसिफाइड है तो वो वाला फॉर्मूला यूज़ करोगे। अगर कुछ भी स्पेसिफाइड नहीं होगा तो आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी फॉर्मूला इन दोनों में से यूज़ कर सकते हो। दोनों की इंटरप्रिटेशन अलग होगी, दोनों का माने अलग होगा, दोनों का मतलब अलग होगा, दोनों की कैलकुलेशन अलग होगी। अब जरा एक और टर्म यहाँ पर मैं लिंक्ड जो टर्म्स है ना वो आपके साथ इंट्रोड्यूस करता हूँ। देखो कंपनी टोटल कितने पैसों से चल रही है? सर कंपनी टोटल पाँच लाख रुपए से चल रही है। पाँच लाख रुपए में से ओनर खुद कितना लेकर आया? सर चार लाख रुपए लेकर आया। एक लाख रुपए क्या है? एक लाख रुपए का लोन लिया। ये जितने टोटल पैसों से कंपनी चल रही है इसको हम प्यार से कैपिटल एम्प्लॉयड कहते हैं। ठीक है, जितने पैसों से कंपनी चल रही है इसको हम कैपिटल एम्प्लॉयड कहते हैं। अगर कंपनी पाँच लाख रुपयों से चल रही है तो हम बोलेंगे इस कंपनी का कैपिटल एम्प्लॉयड पाँच लाख रुपए है, यानी कि कंपनी में पाँच लाख रुपया इन्वेस्टेड है। हाँ, उसमें से चार लाख रुपया ओनर का अपना इन्वेस्टेड है और एक लाख रुपए उधार पर है, लेकिन टोटल कितने हैं? टोटल पाँच लाख रुपए हैं। टोटल पैसे क्या कहलाते हैं? टोटल पैसे कैपिटल एम्प्लॉयड कहलाते हैं। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि कैपिटल एम्प्लॉयड क्या होता है? कैपिटल एम्प्लॉयड जो होता है इसमें दो चीजें होती हैं। कैपिटल एम्प्लॉयड में एक तो इक्विटी है और कैपिटल एम्प्लॉयड में दूसरी चीज क्या है? कैपिटल एम्प्लॉयड में दूसरी चीज जो है वो लॉन्ग कैपिटल एम्प्लॉयड में दूसरी जो चीज़ है वो क्या है? दूसरी जो चीज़ है वो है long term long term loan ठीक है? कैपिटल एम्प्लॉयड में दो चीज़ें होती हैं। कैपिटल एम्प्लॉयड में एक तो इक्विटी होती है और दूसरा लॉन्ग टर्म लोन होता है। कैपिटल एम्प्लॉयड क्या, किस चीज़ को कहते हैं? पूरा मुकम्मल पैसा जिससे कंपनी चल रही है। कैपिटल एम्प्लॉयड में इक्विटी भी होती है। कैपिटल एम्प्लॉयड में इक्विटी भी होती है। कैपिटल एम्प्लॉयड में लॉन्ग टर्म लोन भी होता है। कैपिटल एम्प्लॉयड वो पूरा का पूरा पैसा है जिससे एक कंपनी चल रही है। यानी कि अगर पाँच लाख रुपए कंपनी में टोटल इन्वेस्टेड है तो पाँच लाख रुपए जो है वो इस कंपनी का कैपिटल एम्प्लॉयड कहलाएगा। पाँच लाख रुपए जो है वो इस कंपनी का क्या कहलाएगा? कैपिटल एम्प्लॉयड कहलाएगा। हाँ अगर हम उसकी कॉम्पोजिशन देखेंगे तो हम ये कहेंगे कि पाँच लाख रुपए में से चार लाख रुपए ओनर खुद लेकर आया है और एक लाख रुपए जो है वो लॉन्ग टर्म लोन है तो हम कह सकते हैं कि capital employed is equal to equity plus long term loan. इस हिसाब से गेयरिंग का ये जो दूसरा फॉर्मूला है कभी कभार इसको ऐसे भी लिखा जाता है long term loan divided by capital employed. इसको कभी कभी यूँ भी लिखा जाता है long term loan divided by capital employed. Sir अब आप एक काम करो ना, डेट टू इक्विटी रेशियो के दो फॉर्मूले आपने लिख भी दिए हैं तो आप इसको कैलकुलेट भी कर लो। देखिए पहले तरीके में अगर हम कैलकुलेशन करेंगे तो क्या करेंगे हम, हम लिखेंगे एक लाख, हम लिखेंगे एक लाख डिवाइडेड बाय चार लाख, हम लिखेंगे एक लाख डिवाइडेड बाय चार लाख। एक लाख डिवाइडेड बाय चार लाख क्या आएगा? एक lakh divided by one over four आएगा। अच्छा वन ओवर फोर को अगर परसेंटेज में कन्वर्ट करूँ तो one divided by four into one hundred, यानी कि मैं इसको पच्चीस परसेंट भी लिख सकता हूँ या वन ओवर फोर को हम वन इस टू फोर भी लिख सकते हैं। ऐसे भी लिखा जाता है, ऐसे भी लिखा जाता है, ऐसे भी लिखा जाता है। दूसरा भी कैलकुलेट कर लेते हैं, फिर इसको डिस्कस करेंगे। दूसरे केस में लॉन्ग टर्म लोन कितना है? लॉन्ग टर्म लोन है एक लाख रुपए और कैपिटल एम्प्लॉयड कितना है? कैपिटल एम्प्लॉयड में लॉन्ग टर्म लोन और इक्विटी दोनों चीजें आती हैं, यानी कि नीचे आएगा पांच लाख रुपए। तो अगर ऐसा होगा तो ये हम वन ओवर फाइव लिखेंगे या one over five one divided by five into one hundred करें तो हम इसको ट्वेंटी परसेंट भी कह सकते हैं या हम इसको वन इस टू फाइव भी कह सकते हैं। अच्छा सर अब इस, इसकी जरा इंटरप्रिटेशन बताएं। अब सर इसकी इंटरप्रिटेशन बताएं, यानी कि इसको आपने कैलकुलेट तो कर लिया, ये एक चीज थी, लेकिन अगर आप इसको इंटरप्रेट करें तो आप इसको एक्सप्लेन या इंटरप्रेट कैसे करेंगे, तो इसकी इंटरप्रिटेशन करते हैं। देखिए अगर आपने पहले तरीके से ये रेशियो कैलकुलेट किया हुआ है और आपने कैलकुलेट किया for example one is to four, या आपने कैलकुलेट किया हुआ है पच्चीस परसेंट, या आपने कैलकुलेट किया हुआ है वन ओवर फोर, तीनों एक ही बात है। आपने किसी भी रेशियो को पढ़ना है ना तो आपने उसको देखना है कि उसका फॉर्मूला क्या था। अब अगर हम पहले वाले फॉर्मूले से इसकी कैलकुलेशन कर रहे हैं और हमने कैलकुलेट किया long term loan divided by equity, तो हमने ऊपर लॉन्ग टर्म लोन लिखा था और नीचे हमने इक्विटी लिखी थी। आंसर वन ओवर फोर आया। इसमें आप देखिए ऊपर क्या था सर, ऊपर लॉन्ग टर्म लोन था, नीचे क्या था, नीचे इक्विटी थी, ठीक है।
तो सर इसका मतलब क्या था? इसका मतलब ये था कि अगर बिजनेस में, अगर बिजनेस में चार रुपया ओनर का लगा हुआ है, अगर बिजनेस में ओनर ने चार रुपए अपनी जेब से लगाए हैं तो वो एक रुपए का साथ में उधार भी लेता है और कंपनी चलाता है पांच रुपए के कैपिटल एम्प्लॉयड से। यानी कि कंपनी में या दूसरी तरह से कंपनी में अगर पांच रुपए लगे हुए हैं, कंपनी में अगर पांच रुपए की इन्वेस्टमेंट है तो हर पांच रुपए की इन्वेस्टमेंट में से चार रुपए ओनर के अपने हैं और एक रुपया उधार का। ठीक है, I repeat, अगर कंपनी में, अगर कंपनी में पांच रुपए लगे हुए हैं, अगर कंपनी का कैपिटल एम्प्लॉयड पांच रुपए है, अगर कंपनी में पांच रुपए इन्वेस्टेड हैं तो उसमें से चार इक्विटी वाले हैं और एक लॉन्ग टर्म लायबिलिटी या लोन वाला है। या आप ये कह सकते हो कि हर चार रुपया जो ओनर अपनी जेब से बिजनेस में लगाता है, हर चार रुपया जो ओनर अपनी जेब से बिजनेस में लगाता है उसके अगेंस्ट वो एक रुपए का उधार भी लेकर आता है और चलाता है कंपनी पांच रुपए से। तो हम ये कह सकते हैं कि भाई हमारे पास जो पहला रेशियो है वो ये हमें बता रहा है कि कंपनी का अगर कैपिटल एम्प्लॉयड पांच है तो उसमें से एक रुपया लोन है और चार रुपए उसके अपने हैं, या हर चार रुपए में हर चार रुपया जो उसने अपनी जेब से लगाया है उसके अगेंस्ट वो एक रुपए का उधार लेकर आया है। या कंपनी में अगर पांच रुपए से कंपनी चल रही है तो पांच, हर पांच रुपए में से चार रुपए ओनर के अपने और एक रुपए का उधार है। अच्छा, जितना, जितना ये रेशियो ज्यादा होगा, जितना ये रेशियो ज्यादा होगा उतना क्या मतलब होगा, उधार ज्यादा होगा या इक्विटी ज्यादा होगी। मिसाल के तौर पे लेट से पहले ही, पहले ही फॉर्मूले पर अभी हम लेट से अगर किसी और कंपनी का ये रेशियो, किसी और कंपनी का ये रेशियो आता लेट से टू is to three या टू इज टू फोर आता, लेट से टू इज टू फोर आता, किसी और कंपनी का पहले फॉर्मूले से ratio two is to four आता, किसी और कंपनी का टू इज टू फोर का रेशियो आता, तो two divided by four is one over two into one hundred, तो हम इसको फिफ्टी परसेंट भी लिख सकते थे या हम इसको टू ओवर फोर भी लिख सकते थे। और पहले फॉर्मूले से ही कैलकुलेट हुआ है, पहले फॉर्मूले से ही कैलकुलेट हुआ है, लिहाजा ये लॉन्ग टर्म लोन होता, लिहाजा ये इक्विटी होती। और इसका मतलब ये होता कि अगर कंपनी में चार रुपया ओनर खुद लेकर आया है तो दो रुपए साथ में उधार लेकर आया है। अगर कंपनी में टोटल छह रुपए का कैपिटल एम्प्लॉयड है तो छह में से दो रुपए, छह में से दो रुपए लायबिलिटी है और छह में से चार रुपए इक्विटी है। तो देखें यहां पर हमारे पास पहले केस में रेशियो पच्चीस परसेंट आ रहा था, दूसरे केस में रेशियो पचास परसेंट आ रहा है, रेशियो बढ़ गया। हम ये कह सकते हैं कि higher, higher, higher the, higher the debt to equity ratio, higher the debt to equity ratio, higher, higher the amount of debt. Debt का मतलब क्या होता है सर? डेट का मतलब होता है लोन। डेट का क्या मतलब होता है? लोन, उधार। तो जितना ये रेशियो ज्यादा होगा ना उतना उधार ज्यादा होगा। देखो पहली कंपनी में, पहली कंपनी में ratio one is to four या पच्चीस परसेंट आ रहा था और वन इज टू फोर या पच्चीस परसेंट का मतलब ये था कि चार रुपए ओनर के हैं तो एक रुपया लोन का है, यानी कि अगर पांच की बात करें तो पांच में से सिर्फ एक लायबिलिटी और चार इक्विटी है।
दूसरे केस में जब ये रेशो इंक्रीज हो गया तो वो ये डिनोट करेगा कि इस दूसरी कंपनी में, देखिए ये तो ऊपर वाली कंपनी तो हमारी एग्जाम्पल वाली कंपनी है, ये दूसरी कोई कंपनी है, कोई हमारा कंपेटिटर है। अगर कंपेटिटर का ये वाला रेशियो ज्यादा आ रहा है, वन इस टू फोर के बजाय टू इस टू फोर आ रहा है, टू इस टू फोर ज्यादा होता है ना, अगर आप कैलकुलेटर में डेसिमल भी, भी कैलकुलेट करोगे तो one is to four point two five होता है और two is to four fifty percent या पॉइंट फाइव होता है। तो जितना ये रेशियो ज्यादा होगा उतना मतलब उस कंपनी में, उस पर्टिकुलर कंपनी में उधार ज्यादा है। तो ये तो पहले वाले, पहले वाले रेशियो से अगर कैलकुलेशन हुई होगी तो उसकी क्या इंटरप्रिटेशन होगी वो बता दिया। अच्छा सर, अगर दूसरे रेशियो से कैलकुलेशन हुई होगी, अब दूसरे में देखें आपका आंसर क्या आ रहा था, आपका आंसर आ रहा था वन ओवर फाइव, जिसको हम वन एस टू फाइव भी लिख सकते हैं, जो हमारा ट्वेंटी परसेंट भी बन रहा था या जो हमारा वन ओवर फाइव भी बन रहा था। अब इसकी इंटरप्रिटेशन बिल्कुल अलग होगी, इसकी इंटरप्रिटेशन बिल्कुल अलग होगी। क्यों? क्योंकि रेशो कैलकुलेट ही अलग तरह से हुआ है, रेशो कैलकुलेट अलग तरह से हुआ है तो इंटरप्रिटेशन भी अलग तरह की होगी। यहाँ पर ऊपर हमारे पास सेकंड फॉर्मूले में क्या था, लॉन्ग टर्म लोन, और नीचे क्या था, नीचे इक्विटी थी या कैपिटल एम्प्लॉयड था। सर यहाँ पर नीचे कैपिटल एम्प्लॉयड था, पहले फॉर्मूले में नीचे जो है वो इक्विटी थी, लेकिन दूसरे फॉर्मूले में कैपिटल एम्प्लॉयड था। तो यहाँ पर वन इस टू फाइव क्या बता रहा है, यहाँ पर वन इस टू फाइव ये बता रहा है कि भाई अगर कंपनी में पांच रुपए टोटल लगे हुए होते हैं, देखें ना, अगर कंपनी में यहाँ पर देखें पांच आ रहा है और क्या आ रहा है, पांच कैपिटल एम्प्लॉयड, तो अगर पांच रुपए टोटल कंपनी का कैपिटल एम्प्लॉयड होता है जिससे कंपनी चल रही है, पांच रुपए अगर कंपनी का टोटल इन्वेस्टमेंट का अमाउंट होता है जिसमें से जाहिर है कि कुछ इक्विटी होगी और कुछ डेट होगा, अगर कंपनी में पांच रुपए मुकम्मल टोटल इन्वेस्टेड होते हैं तो उसमें से एक रुपया, उसमें से एक रुपया लॉन्ग टर्म लोन का होता है। ठीक है, देखिए यहाँ पर डिनोमिनेटर में इक्विटी नहीं है, कैपिटल एम्प्लॉयड है। कैपिटल एम्प्लॉयड का क्या मतलब होता है? कैपिटल एम्प्लॉयड का मतलब होता है इक्विटी और लॉन्ग टर्म लोन दोनों। तो यहाँ पर मैं ये कह रहा हूं कि अगर कंपनी में पांच रुपए इन्वेस्टेड है तो उसमें से एक रुपया लोन का है, तो सर बाकी चार रुपए क्या होंगे? बाकी चार रुपए डेफिनेट सी बात है इक्विटी होंगी। सर आपको कैसे पता? बेटा मुझे इस तरह से पता कि जो कैपिटल एम्प्लॉयड होता है वो कैसे आता है, capital employed is equity plus equity plus debt या लॉन्ग टर्म लोन। ठीक है ना, इक्विटी कैपिटल एम्प्लॉयड अगर आपका पांच है और उस वक्त अगर आपका लॉन्ग टर्म लोन एक है तो आपकी जो इक्विटी होगी वो कितनी होगी, जो आपकी इक्विटी होगी वो चार होगी। ठीक है, तो हर पांच रुपए में से चार रुपए आपने खुद इन्वेस्ट करे हैं और एक रुपया आप उधार लेकर आए हो। तो इफेक्टिवली दोनों रेशियो जो है उसकी इंटरप्रिटेशन जो है वो डिफरेंट है। यहां पर आप ये बोलोगे कि हर पांच में से, हर पांच में से, क्योंकि पांच में लॉन्ग टर्म लोन शामिल है बेटा, पांच में ये चीज शामिल है, ये चीज नहीं भूलना। कैपिटल एम्प्लॉयड में ये एक रुपया शामिल है, तो आप बोलोगे हर पांच में से एक रुपया लोन का है और बकाया जो चार बच गए वो इक्विटी के हैं। लेकिन ऊपर आप क्या बोल रहे थे? ऊपर आप बोल रहे थे अगर चार रुपए ओनर अपने बिज़नेस में लेकर आया है तो साथ में वो एक रुपए का लोन लेकर भी आया है। इधर ये चार में ऊपर वाला एक रुपया शामिल नहीं था क्योंकि नीचे इक्विटी थी। और जब हम इक्विटी की बात करते हैं तो उसमें लॉन्ग टर्म लोन शामिल नहीं होता, कैपिटल एम्प्लॉयड में लॉन्ग टर्म लोन जो है वो शामिल होता है। तो भारत ये डेट टू इक्विटी के कुछ रेशियोज थे जो साथ में मैंने डिस्कस कर लिए। दोबारा से वीडियो ज़रूर देखिएगा ताकि ये कॉन्सेप्ट्स पक्के हों। अब हम बढ़ते हैं आगे मजीद। चलें, आपने कंपनी बना ली, आपने कंपनी में पाँच पाँच लाख रुपए के आप एसेट्स ले आए। पाँच लाख रुपए के जब आप एसेट्स ले आए, उसके बाद आपने ये देखा कि भाई चार लाख रुपए मैं घर से लेकर आया हूँ, एक लाख रुपए का मैंने उधार लिया, आपने कंपनी चलाना शुरू करी, आपने बिज़नेस शुरू करा। जब आप बिज़नेस शुरू करते हो तो आपका सेल्स रेवेन्यू जनरेट होता है, यानी कि जब आप बिज़नेस करते हो तो आपका बिज़नेस जो है वो कुछ रेवेन्यू कमाता है ना। अब ये बिल्कुल ही बेसिक सी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स वाली बात है, आप इंटरप्रिटेशन ऑफ़ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के टॉपिक पर हो तो ये तो आपको पता ही होगा। तो लेट से आपने कंपनी चलाई, कंपनी ने जो है वो बिज़नेस किया, बिज़नेस कर कर कंपनी ने जो है वो आपको आ, क्या कहते हैं सेल्स रेवेन्यू जो है वो जनरेट कर कर दिया। और लेट से हम ये कह लेते हैं कि भाई जब आपने बिज़नेस किया ना तो उससे एक मिनट रुकिएगा जरा, मैं अपने पास इंटरनल कुछ हिसाब किताब कर लूँ ताकि मैं एग्ज़ाम्पल जो है वो अच्छी बना सकूँ आप लोगों के लिए। चलें, आपने बिज़नेस किया और आपने बिज़नेस कर कर एक लाख और बीस हजार रुपए का सेल्स रेवेन्यू जनरेट किया। अच्छा, सेल्स रेवेन्यू में से क्या सब्ट्रैक्ट होता है? सेल्स रेवेन्यू में से कॉस्ट ऑफ़ गुड्स सोल्ड को सब्ट्रैक्ट किया जाता है, जिसमें opening stock plus purchases minus closing stock की वैल्यू होती है। लेकिन हम उस डिटेल में नहीं जाते, हम कह लेते हैं कि इस कंपनी का जो total cost of goods sold है ना वो सत्तर हजार रुपए, सत्तर हजार या चले कम कर लेते हैं, आ, हम कह लेते हैं कि इस कंपनी का जो कॉस्ट ऑफ़ गुड्स सोल्ड है ना वो सिक्सटी थाउजेंड है। तो जब हम cost of goods sold minus कर लेते हैं तो हमारे पास आ जाता है gross profit, gross profit sixty thousand. इसको हम ट्रेडिंग प्रॉफिट भी बोलते हैं। क्यों ट्रेडिंग प्रॉफिट या ग्रॉस प्रॉफिट बोलते हैं इसको? क्योंकि ये प्रॉफिट वो वाला प्रॉफिट होता है जो तिजारत पर या ट्रेडिंग पर मिला है। यानी कि मैंने सिक्सटी थाउजेंड की जो चीजें खरीदी थी वो एक लाख बीस हजार में बेच दी। लेकिन मेरे बिजनेस के बिल्कुल सिर्फ और सिर्फ ये वाले एक्सपेंसेस नहीं होते, इसके अलावा भी मुख्तलिफ एक्सपेंसेस हो सकते हैं जिसको हम कहते हैं ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, जिसको हम कहते हैं ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। यानी कि आप बिजनेस करोगे तो बिजनेस में लोग काम कर रहे होंगे, उनकी सैलरी दोगे, रेंट होगा, इलेक्ट्रिसिटी का बिल होगा, बहुत सारे दूसरे खर्चे होंगे, ओवरहेड्स होंगे आपके, electricity, rent, heating, lighting, power, salaries, wages, वो सब आप पे कर रहे हो। लेट से आप एज्यूम कर लो कि आपके ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस जो है ना वो दस हजार रुपए हैं। जब आपने अपने ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस पे कर दिए तो आपके पास बच गया कितना? आपके पास बच गया पचास हजार। ये जो पचास हजार होता है ना, इसको हम लोग कहते हैं profit, profit before, profit before interest and tax, profit before interest and tax.
वो वाला प्रॉफिट जो कि इंटरेस्ट और टैक्स से पहले है। इसका मतलब ये है कि इसमें से इंटरेस्ट और टैक्स के अमाउंट को भी माइनस करना है, इंटरेस्ट और टैक्स का अमाउंट इसमें से माइनस नहीं बाबा। इंटरेस्ट और टैक्स का अमाउंट क्या होता है सर? इंटरेस्ट अगर आपने कहीं से लोन लिया है तो उस पर आपको जो फिक्स्ड रिटर्न देना होता है उसको इंटरेस्ट बोलते हैं, और टैक्स जो टैक्स अथॉरिटीज हमसे चार्ज करती हैं उसको हम टैक्स कहते हैं। अब देखें यहाँ पर आपने एक लाख रुपए का लोन लिया था और शुरू में मैंने कहा था कि एक लाख पर आपने दस परसेंट का इंटरेस्ट देना, तो आप इसके बाद यहाँ पर माइनस करते हो अपना इंटरेस्ट का एक्सपेंस। अब एक लाख पर अगर दस दस परसेंट का इंटरेस्ट देना है तो दस हजार रुपए आपको इंटरेस्ट देना होगा। वो दस हजार रुपए जब आप माइनस कर दोगे तो जो अमाउंट बच जाएगा उसको आप कहोगे profit profit before tax, PBT. Sir PBT क्यों कहेंगे आप? पहले इसका नाम पीबीआईटी था, profit before interest and tax था, इंटरेस्ट और टैक्स माइनस करने से पहले वाला प्रॉफिट। अब इसका नाम पीबीटी है क्योंकि अब आपने पचास हजार जो कमाए थे उसमें से दस हजार रुपए इंटरेस्ट पे कर दिया, चालीस हजार बच गए। अब आपने सिर्फ और सिर्फ टैक्स वालों को टैक्स पे करना। अच्छा एज्यूम कर लो कि हम टैक्स पे करते हैं, टैक्स भी हमारा लेट से एज्यूम कर लो दस हजार है और दस हजार के हिसाब से हमने टैक्स पे कर दिया, तो अब जो अमाउंट बच गया ना उसको हम कहते हैं profit after profit after tax. Profit after tax और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कितना आ रहा है सर? तीस हजार रुपए मेरा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आ रहा है। तीस हजार रुपए मेरे हाथ में बच गए। एक लाख बीस हजार की सेल्स हुई, sixty thousand rupees cost of goods sold minus हो गया, ग्रॉस प्रॉफिट बचा, उसमें से ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस माइनस करे, फिर पीबीआईटी बचा, पीबीआईटी में से इंटरेस्ट वालों को इंटरेस्ट दे दिया, जब इंटरेस्ट दे दिया तो पीबीटी बचा, उसमें से टैक्स वालों को टैक्स दे दिया, तो अब मेरे हाथ में आखिर में तीस हजार रुपए बच गए हैं। इसको मैं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कहता हूँ, यानी कि ये वो प्रॉफिट है जो सारी की सारे एक्सपेंसेस माइनस करने के बाद अब मेरे हाथ में बचा है। इसमें मैंने इंटरेस्ट भी माइनस कर दिया, इसमें मैंने टैक्स वालों को भी जो उनकी एक्सपेंस बना था वो भी दे दिया, रेंट भी दे दी, इलेक्ट्रिसिटी भी दे दी, सैलरी भी दे दिया, जो चीजें खरीदी थी उसकी जो कॉस्ट बनती थी वो भी माइनस कर दी, सब कुछ माइनस कर दिया। तो अब मेरे हाथ में तीस हजार बचा। अब हम ऊपर आते हैं, हमने जो है वो ऊपर कुछ रेशियोज डिस्कस करने थे प्रॉफिटेबिलिटी के। प्रॉफिटेबिलिटी के रेशियोज में मैंने बोला था कि रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट एक जनरल टर्म है और उसमें तीन कैटेगरीज आती हैं। पहली कैटेगरी मैंने बोली थी रिटर्न ऑन इक्विटी और उसके बारे में मैंने बोला था profit after tax divided by share holders equity. तो ये profit after tax divided by share holders equity को जरा कैलकुलेट कर कर मैं इंटरप्रेट करता हूं आप लोगों के सामने। देखिए आपका इस कंपनी का जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, आपका जो इस कंपनी का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो तीस हजार है, which means के सारे की सारी तरह का एक्सपेंस माइनस करने के बाद तुम्हारे पास जो बच गया है ना वो तीस हजार बच गया है। अच्छा जी, return on investment, return on equity का हम फॉर्मूला डिस्कस करना चाह रहे हैं, तो हम देखते हैं कि रिटर्न ऑन इक्विटी का पहले तो ये देख लेते हैं कि फॉर्मूला होता क्या है। Return on equity, return on equity, return on equity is equals to profit after tax divided by shareholders equity into 100%. Return on equity is equals to profit after tax divided by shareholders equity into 100%.
यहाँ पर आपका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है तीस हजार रुपए, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है तीस हजार रुपए, यानी कि इक्विटी होल्डर्स ने, शेयर होल्डर्स ने, कंपनी के ट्रू ओनर्स ने तीस हजार रुपए कमाए हैं सारे खर्चे माइनस कर देने के बाद। और उनकी जो शेयर होल्डर्स इक्विटी यानी कि उनकी जो इन्वेस्टमेंट थी वो टोटल इन्वेस्टमेंट थी चार लाख रुपए। तो अगर मैंने तीस हजार रुपए कमाए चार लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट पर, तो वो कितना परसेंट बन गया? हम जरा तीस हजार को डिवाइड कर देते हैं चार लाख से। तीस हजार को अगर आप चार लाख से डिवाइड कर कर हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे तो ये बन रहा होगा साढ़े सात परसेंट, ये बन रहा होगा साढ़े सात परसेंट। सर इस साढ़े सात परसेंट का मतलब क्या है? आपका रिटर्न ऑन इक्विटी साढ़े सात परसेंट आ रहा है। साढ़े सात परसेंट परसेंटेज के सिंबल का मैथ्स में मतलब क्या होता है? परसेंटेज के सिंबल का मैथ्स में मतलब होता है हंड्रेड, तो ये seven point five over one hundred बन रहा है। सर इसका मतलब क्या है? इसका मतलब बेटा ये है कि हर सौ रुपए जो तुमने बिजनेस में लगाए हैं उस पे तुम साढ़े सात रुपए कमा रहे हो। मैं यहाँ पे लिखता हूं हर सौ रुपीस जो मैंने बिजनेस, हर सौ रुपए जो मैंने बिजनेस में इन्वेस्ट, हर सौ रुपए जो मैंने बिजनेस में इन्वेस्ट करा है उस पर मैं साढ़े सात रुपए कमा रहा हूं, ठीक है ना। ऑल्दो आप टोटल तीस हजार रुपए कमा रहे हो चार लाख पर, चार लाख रुपया आपने इस बिजनेस में लगाया और आप घर पे लेकर जा रहे हो तीस हजार रुपया, लेकिन अगर आप यूं देखो एक नजरिया ये है कि भाई टोटल कितना लगाया चार लाख और टोटल घर कितना आ रहा है तीस हजार रुपए, ठीक है ना। दूसरा ये तरीका है कि आप ये देख लो कि हर सौ रुपए पे कितना कमा रहे हो। तो भाई हर सौ रुपए पे मैं साढ़े सात रुपए कमा रहा हूँ। अगर मैंने इस बिजनेस में सौ रुपया लगाया तो सौ पे साढ़े सात मिल रहा है, दो सौ पे पंद्रह मिल रहा है, तीन सौ पर साढ़े बाईस मिल रहा है, चार सौ रुपए पे मैं कमा रहा हूँ कितने, पंद्रह, चार सौ रुपए पे मैं तीस रुपए कमा रहा हूँ, और चार लाख रुपए टोटल जो मैंने लगाए उस पर मैं तीस हजार रुपए कमा रहा हूँ। अच्छा सर रिटर्न ऑन इक्विटी जो है वो ज्यादा होना अच्छा है या कम होना अच्छा है? यार जितना रिटर्न ऑन इक्विटी ज्यादा होगा ना उसका मतलब तुम उतना ज्यादा कमा रहे हो। मिसाल के तौर पे लेट से मिसाल ले लो कि सेम बिजनेस में, सेम बिजनेस में लेट से सेम बिजनेस में तुम्हारा बिजनेस इतना अच्छा हो जाता है कि तुम तीस हजार के बजाय, तुम तीस हजार के बजाय लेट से किसी साल जो है ना वो अस्सी हजार रुपए कमा लेते, एक मिसाल ले रहा हूँ, ठीक है ना। तो तुम्हारा रिटर्न ऑन इक्विटी कैसे होता? रिटर्न ऑन इक्विटी होता प्रॉफिट आफ्टर टैक्स अस्सी हजार रुपए कमाया कितने पे, चार लाख रुपए पे, तो रिटर्न ऑन इक्विटी कितना आता? तो रिटर्न ऑन इक्विटी आता अस्सी हजार डिवाइडेड बाय चार लाख, और अस्सी हजार डिवाइडेड बाय चार लाख कितने परसेंट होता है? बीस परसेंट होता है।
बीस परसेंट का क्या मतलब है? बीस परसेंट का मतलब ये हो गया कि हर सौ रुपया जो मैंने इस बिजनेस में लगाया उसमें मैं बीस रुपए कमा रहा हूँ, दो सौ पर चालीस कमा रहा हूँ, चार सौ पर अस्सी कमा रहा हूँ, चार लाख रुपया लगाया उस पर मैं अस्सी हजार रुपए कमा रहा हूँ। तो जितना रिटर्न ऑन इक्विटी ज्यादा होगा उतना अच्छा है, क्योंकि वो ये शो कर रहा होगा कि भाई आप ज्यादा कमा रहे हो, ठीक है ना। रिटर्न ऑन इक्विटी बढ़ता कब है? रिटर्न ऑन इक्विटी तब बढ़ता है जब आपका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स इंक्रीज हो जाएगा। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स अगर तीस हजार के बजाय अस्सी हजार रुपए हो जाए तो आप ज्यादा कमा रहे हो। दूसरी जगह पर अगर शेयर होल्डर्स इक्विटी यानी कि जो जो इन्वेस्टमेंट है ना आपकी वो कम हो जाए, इन्वेस्टमेंट आपकी कम हो जाए ना, तो फिर भी ये रेशियो बढ़ जाएगा। मिसाल के तौर पर यहाँ पर देखो, इस बिजनेस में मैंने चार लाख रुपए लगाए हुए और चार लाख में मैं तीस परसेंट कमा रहा हूँ, सॉरी साढ़े सात परसेंट कमा रहा हूँ, तीस हजार कमा रहा हूँ। अगर मुझे ये पता चले कि इस बिजनेस से मैं कुछ पैसे निकाल भी लूंगा, इस बिजनेस से कुछ पैसे विदड्रॉ भी कर लूं, घर भी ले आऊं, फिर भी इतना ही कमाऊंगा, तो मैं वो पैसे बिजनेस से निकाल लूंगा। लेट से मुझे पता चला कि अगर मैं बिजनेस से एक लाख रुपया निकाल भी लूंगा ना, बिजनेस से विदड्रॉ कर लूंगा, ड्रॉइंग्स कर लूंगा, फिर भी तीस हजार रुपए कमाऊंगा। उस केस में मेरा ये रिटर्न ऑन इक्विटी कितना हो जाएगा? उस केस में मेरा रिटर्न ऑन इक्विटी तीस हजार डिवाइडेड बाय तीन लाख और तीस हजार डिवाइडेड बाय तीन लाख कितना बनता है? तीस हजार डिवाइडेड बाय तीन लाख दस परसेंट बनता है। तो देखें रिटर्न ऑन इक्विटी इस केस में भी इंक्रीज हो गया। रिटर्न ऑन इक्विटी का मेन मकसद ये होता है कि वो ये बताए कि भाई जो आपके true owners of the business है, true owners of the business है, वो बिजनेस में कितने परसेंट रिटर्न कमा रहे हैं, ठीक है ना। कभी बोला जाता है ना कि भाई इस बिजनेस में इन्वेस्ट करो पांच परसेंट मुनाफा होगा, पांच परसेंट रिटर्न होगा, तुम्हारी इन्वेस्टमेंट पे तुम्हें सात परसेंट मिलेगा, तुम्हारी इन्वेस्टमेंट में तुम्हें आठ परसेंट मिलेगा। तो वो रिटर्न ऑन इक्विटी ही इफेक्टिवली होता है कि तुम जो पैसा लगाओगे उस पर तुम्हें कितना पैसा मिलेगा। अच्छा, जाहिर सी बात है कि अगर मेरे पास दो बिजनेस अपॉर्चुनिटीज हो, ए और बी, तो अमूमन अगर रिटर्न ऑन इक्विटी की बुनियाद पर मुझे डिसीजन लेना हो और एक बिजनेस बोले भाई आठ परसेंट रिटर्न मिलेगा, दूसरा बिजनेस बोले बोले कि तुम्हें तेरह परसेंट रिटर्न मिलेगा, तो जाहिर सी बात है अगर रिटर्न ऑन इक्विटी की बेसिस पर मुझे डिसीजन लेना है तो मैं ए और बी में से बी को सेलेक्ट करूंगा, क्योंकि बी में क्या हो रहा है कि अगर मैं बी में सौ रुपए लगाता हूं तो सौ पे तेरह कमाऊंगा और ए में अगर मैं सौ रुपए लगाता हूं तो सौ पर मैं आठ रुपए कमाऊंगा। तो रिटर्न ऑन इक्विटी का मेजर आपको ये बताता है कि आप अपनी इन्वेस्टमेंट पर कितना रिटर्न जनरेट कर रहे होगे। अच्छा जी, तो ये रिटर्न ऑन इक्विटी हो गया। इसके बाद हम आ जाते हैं अपने अगले रेशियो पर। एक और रेशियो हमने डिस्कस किया था और वो है हमारा रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड। और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड के बारे में मैंने लिखा profit before interest and tax divided by capital employed. अब देखें ये रिटर्न ऑन इक्विटी जैसा ही होता है, लेकिन थोड़ा सा इसमें चेंज है, और वो ये है कि जब आप return on capital employed calculate करते हो, return on capital return on capital employed calculate करते हो, तो return on capital employed calculate करने के लिए आप ऊपर लिखते हो P B I T, profit before interest and tax, और नीचे लिखते हो कैपिटल एम्प्लॉयड।
कैपिटल एम्प्लॉयड हमारी एग्जाम्पल में कितना था? सर हमारी एग्जाम्पल में कैपिटल एम्प्लॉयड था पांच लाख रुपए। और सर कैपिटल एम्प्लॉयड बता क्या रहा था? कैपिटल एम्प्लॉयड जो है ना वो आपको बता रहा था कि टोटल बिजनेस में कितना पैसा लगा हुआ है। वो इस चीज में बाइफरकेट नहीं करता था कि कितना पैसा जो है वो शेयर होल्डर्स का लगा हुआ है और कितना पैसा जो फंड्स प्रोवाइड करने वाले लोन प्रोवाइडर्स हैं उनका लगा हुआ है। बल्कि वो बोलता था भाई टोटल आपका बिजनेस पांच लाख रुपयों से चला हुआ है या चल रहा है। वो एक अलग बात है कि उस पांच लाख रुपए में से कुछ लोन है और कुछ जो है वो इक्विटी है। हमारे सवाल के हिसाब से हमारे पास जो लोन था ना इसमें से वो एक लाख रुपए का था और हमारे सवाल के हिसाब से इसमें जो इक्विटी थी उसकी वैल्यू चार लाख रुपए थी। और इस तरह से ये मुकम्मल पांच लाख रुपए यहाँ पर बने हुए थे, एक लाख रुपए लोन के और चार लाख रुपए इक्विटी के। ऊपर लिखा जाता है profit before interest and tax. अब मजे की बात देखें, देखिए profit before interest and tax लिया है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स नहीं लिया। ये जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है बेटा, ये तो वो पैसे हैं जिनका हक, जिनका राइट बिजनेस के ट्रू ओनर्स को है। रिटर्न ऑन इक्विटी में प्रॉफिट आफ्टर टैक्स लिया जाता है because return on equity के हिसाब से ये जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की वैल्यू है, ये प्रॉफिट आफ्टर टैक्स वो वाला प्रॉफिट है जो मेरे इक्विटी होल्डर्स को मिलेगा। रिटर्न ऑन इक्विटी में प्रॉफिट आफ्टर टैक्स लिया जाता है इसलिए क्योंकि मैं ये देख रहा होता हूँ कि मेरे कंपनी के जो ट्रू ओनर्स या इन्वेस्टर्स थे या कंपनी के जो मालिक थे उन्होंने अपनी इन्वेस्टमेंट पर कितना कमाया। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड में नीचे जो इन्वेस्टमेंट आ रही होती है वो सिर्फ और सिर्फ कंपनी के ओनर्स की नहीं आ रही है, यानी कि शेयर होल्डर्स की नहीं आ रही है, बल्कि इसमें इन्वेस्टमेंट इक्विटी होल्डर्स यानी कि कंपनी के ओनर्स की भी है, और अगर किसी ने उधार दिया था कंपनी को तो उसने जितने पैसे लगाए थे वो भी शामिल है। लिहाजा मैं ऊपर जो रिटर्न शामिल करता हूं यानी कि जो मुनाफा शामिल करता हूं ना, वो profit before interest and tax वाला शामिल करता हूं, पचास हजार रुपए शामिल करता हूं। अब जरा गौर से सुनिएगा, ये पचास हजार रुपए में क्या ये तीस हजार रुपए इक्विटी होल्डर्स को जो मिलेंगे वो शामिल है? जी सर शामिल है, क्योंकि देखो बेटा इसी पचास हजार रुपए में से दस हजार रुपए इंटरेस्ट गया। इंटरेस्ट किसको मिला? इंटरेस्ट मिला लोन प्रोवाइडर्स को। बेटा इन्हीं पचास हजार रुपए में से दस हजार रुपए का टैक्स में गया, टैक्स किसको मिला? गवर्नमेंट को। और फिर इन्हीं पचास हजार रुपए में से जब दस हजार रुपए लोन प्रोवाइडर्स को चले गए जो कि कैपिटल एम्प्लॉयड का एक हिस्सा है, और गवर्नमेंट को चले गए, उसके बाद जो बच गए वो कंपनी के ट्रू ओनर्स को मिले। तो मैं ऊपर पचास हजार रुपए लिखता हूँ, यानी कि मैं जो है ना ऊपर यहाँ पर जो वैल्यू लिखता हूँ वो पचास हजार रुपए लिखता हूँ। उसकी एक रीजन ये है कि मैं इस बार ये ढूंढ रहा हूं कि कंपनी के मुकम्मल जो सारे के सारे इन्वेस्टर्स थे उन्होंने मिल बांट कर कितना कमाया। तो जाहिर है जब मुझे ये देखना है तो मुझे नीचे अगर मैं सबकी इन्वेस्टमेंट लिख रहा हूं, अगर मैं सिर्फ इक्विटी नहीं लिख रहा, अगर मैं नीचे लायबिलिटी भी लिख रहा हूं और इक्विटी भी लिख रहा हूं, तो मुझे रिटर्न भी ऊपर सबका लिखना चाहिए। और इस हिसाब से मेरा रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड जो है वो दस परसेंट आ रहा है। और दस परसेंट अगर हम कैलकुलेट इसको इस तरह से लिखें, दस डिवाइडेड बाय वन हंड्रेड भी लिख सकते हैं। और इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये कि हर सौ रुपए के कैपिटल एम्प्लॉयड पर कंपनी दस रुपए का मुनाफा या profit before interest and tax generate कर कर दे रही है।
ये वो रिटर्न नहीं है जो मेरे इक्विटी होल्डर्स को मिल रहा है। इक्विटी होल्डर्स को मिल रहा है वो नहीं है। इसमें जो है पचास हज़ार रुपए लिए गए हैं, इसमें तीस हज़ार रुपए इक्विटी होल्डर्स के भी शामिल है, इसमें दस हज़ार रुपए लोन प्रोवाइडर्स के भी शामिल है, इसमें दस हज़ार रुपए टैक्स भी शामिल है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में सारी चीज़ें हटा दी गई थी, लेकिन इसमें नहीं हटा दी गई। इसमें मैं ये बोल रहा हूँ कि भाई ऑन एन एवरेज दस परसेंट जो है वो मेरे providers of capital providers of capital मुझे कमा कर देते हैं और इसमें इक्विटी होल्डर्स भी हो सकते हैं और इसमें लोन प्रोवाइडर्स भी हो सकते हैं, सब इंक्लूडेड है। ठीक है जी? अगेन मैंने ये रेशियो सेपरेटली अपने वीडियोस में डिटेल में भी डिस्कस किए हैं, यहाँ पर थोड़ा सा ब्रीफली डिस्कस करता हूँ। अच्छा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट सर क्या होता है? रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट जो है वो एक जनरल रेशियो है प्रॉफिट डिवाइडेड बाय इन्वेस्टमेंट का। रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट जो है ना वो एक जनरल रेशियो है प्रॉफिट डिवाइडेड बाय इन्वेस्टमेंट का। कभी कभार ऐसा होगा कि सवाल बड़ा सिंपल होगा, सवाल बोलेगा कि भाई आपके पास जो है ना वो दो बिज़नेस अपॉर्चुनिटीज़ हैं। देखिए, अब मैं बात कर रहा हूँ रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट की। रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट की दो कैटेगरीज जो थी, प्योर जो दो कैटेगरीज थी, वो तो रिटर्न ऑन इक्विटी थी और वो रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड थी, है ना? रिटर्न ऑन इक्विटी कैलकुलेट करने के लिए क्या किया था? प्रॉफिट आफ्टर टैक्स को मैंने शेयर होल्डर्स इक्विटी से डिवाइड किया था और return on capital employed calculate करने के लिए profit before interest and tax को कैपिटल एम्प्लॉयड से डिवाइड किया था। कभी कभार सवाल बोल सकता है रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट ढूंढो तो ये बड़ा जनरल फॉर्मूला है जिसमें आप प्रॉफिट डिवाइडेड बाय इन्वेस्टमेंट करोगे। अच्छा अगर सवाल बोलता है आरओआई ढूंढो, यानी कि रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट ढूंढो, लेट से आपके सामने दो प्रोजेक्ट्स दे देता है, बोलता है कि एक प्रोजेक्ट ए है और एक प्रोजेक्ट बी है। प्रोजेक्ट ए साल के पचास हज़ार रुपए कमा कर देगा। प्रोजेक्ट बी में अगर इन्वेस्टमेंट करोगे, प्रोजेक्ट बी में अगर इन्वेस्टमेंट करोगे तो साल के ये जो है वो पैंतालीस हज़ार रुपए कमा कर देगा। साथ में इनकी इन्वेस्टमेंट भी लिख देगा, साथ में इनकी इन्वेस्टमेंट भी लिख देगा। इन्वेस्टमेंट कैसे लिख देगा? बोलेगा कि प्रोजेक्ट ए जो है उसमें अगर इन्वेस्टमेंट करोगे तो साल के पचास हज़ार रुपए कमाओगे, लेकिन आपको इस प्रोजेक्ट में जो है वो एक मिलियन रुपया इन्वेस्ट करना होगा। प्रोजेक्ट बी में आप साल के पैंतालीस हज़ार रुपए कमाओगे, लेकिन आपने इस प्रोजेक्ट में जो है वो लेट से आठ लाख रुपया इन्वेस्ट करना होगा। तो सीधा सीधा अगर आपको प्रॉफिट डिवाइडेड बाय इन्वेस्टमेंट या रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कैलकुलेट करना हो तो आप क्या करोगे, आप अपने प्रॉफिट को यानी कि पहले केस में पचास हज़ार को डिवाइड कर दोगे एक मिलियन से, पचास हज़ार एक मिलियन से डिवाइड होता है तो ये बन जाता है पांच परसेंट कमा रहा हूं मैं। दूसरे केस में पैंतालीस हज़ार divided by eight hundred thousand और मल्टीप्लाई कर दूंगा वन हंड्रेड से, तो दूसरे वाले केस में मैं बोलूंगा कि मैं five point six two five percent कमा रहा हूं। इसका मतलब यहां पर अगर इन्वेस्टमेंट करी तो हर सौ रुपए पर पांच रुपया कमाऊंगा और यहां पर अगर इन्वेस्टमेंट करी तो हर सौ रुपए में मैं five point six two five rupees कमाऊंगा। ये सिंपल रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट का फॉर्मूला है जो मैंने यहाँ पर आपको कैलकुलेट किया है। बहरहाल सवालों में जनरली रिटर्न ऑन इक्विटी की बात होती है या रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात होती है, ये दो रेशियोज डिटेल में कैलकुलेट करवाए जा रहे होते हैं।
इसके बाद अगर हम देखें तो हमने रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट का भी बेसिक देख लिया। कभी कभार ऐसा होता है कि रिटर्न ऑन एसेट्स आपको कैलकुलेट करना होता है तो आप profit before interest and tax को एसेट से डिवाइड करोगे, लेकिन ये इतना कॉमन नहीं है। अच्छा जी, उसके बाद हम आ जाते हैं कुछ और रेशियोज पर, कुछ और रेशियोज पर आ जाते हैं और हम जो है वो लेट से कि हम कॉस्ट इज़ टू सेल्स का रेशियो देख लेते हैं कि कॉस्ट इज़ टू सेल्स का क्या रेशियो होता है। कॉस्ट इज़ टू सेल्स के रेशियो की एग्जांपल के लिए मैं ऊपर वाला ही प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट दोबारा कॉपी करता हूँ। एक लाख बीस हजार रुपए आपके पास सेल्स रेवेन्यू था, आपके पास कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड था, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड की वैल्यू सिक्सटी थाउजेंड थी, सिक्सटी थाउजेंड की कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड की वैल्यू थी, तो आपका ग्रॉस प्रॉफिट कितना आ रहा था? आपका ग्रॉस प्रॉफिट सिक्सटी थाउजेंड आ रहा था, ठीक है, मेरे ख्याल में यही थी ना वैल्यू सिक्सटी थाउजेंड, मैं वापस से देख लूँ जरा, बिल्कुल यही थी। उसके बाद यहाँ से माइनस क्या हो रहा था? यहाँ से माइनस हो रहे थे ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। क्या माइनस हो रहे थे? ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। अच्छा, टोटल ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस दस हजार के थे, लेकिन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में होता क्या क्या है? रेंट होता है, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में इलेक्ट्रिसिटी की वैल्यू होती है, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट होती है, यानी कि अगर आप गुड्स जो है वो डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो या कैरेज आउटवर्ड्स जिसको कहते हैं उसकी कॉस्ट होती है। अब लेट से हमारे पास रेंट जो है वो तीन हजार था, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी का जो बिल है वो हजार रुपए था, और डिस्ट्रीब्यूशन की जो कॉस्ट थी वो छह हजार रुपए थी, और उसके बाद फिर मेरा पीबीआईटी या profit before interest and tax आ रहा था, और वो profit before interest and tax जो है वो पचास हजार आ रहा था, और उस पचास हजार रुपए में से फिर इंटरेस्ट का एक्सपेंस माइनस हो रहा था दस हजार रुपए, और फिर मेरे पास जो चालीस हजार रुपए बच रहे थे उन चालीस हजार रुपयों में से टैक्स माइनस हो रहा था दस हजार रुपए, और जब टैक्स भी माइनस हो जाता था तो उसके बाद जो बच रहा था वो तीस हजार रुपए का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कहलाता था। अब कभी कभार ऐसा हो सकता है कि आपको सवाल बोलेगा कि कॉस्ट टू सेल्स के रेशियो कैलकुलेट करो। अब कॉस्ट टू सेल्स के रेशियो जो है वो मुख्तलिफ हो सकते हैं। मिसाल के तौर पर यहाँ पर आप कैलकुलेट कर सकते हो रेंट की जो कॉस्ट है, रेंट की cost divided by sales revenue, ये एक तरीका है। दूसरा आप क्या कैलकुलेट कर सकते हो, आप कैलकुलेट कर सकते हो इलेक्ट्रिसिटी की कॉस्ट, इलेक्ट्रिसिटी की cost divided by sales revenue. तीसरा आप क्या कैलकुलेट कर सकते हो, तीसरा आप कैलकुलेट कर सकते हो डिस्ट्रीब्यूशन की कॉस्ट, डिस्ट्रीब्यूशन की cost divided by sales revenue, distribution divided by sales revenue. ये मुख्तलिफ फॉर्मूले हैं जो यूज हो सकते हैं। पहले के हिसाब से हम अगर कैलकुलेशन करेंगे तो हमारे पास हो जाएगा तीन हजार डिवाइडेड बाय एक लाख बीस हजार, परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए आप हंड्रेड परसेंट से मल्टीप्लाई कर दो। दूसरे केस में आपके पास हो जाएगा एक हजार डिवाइडेड बाय एक लाख बीस हजार डिवाइडेड बाय एक लाख बीस हजार इंटू हंड्रेड परसेंट, और तीसरे केस में आपके पास हो जाएगा छह हजार, छह हजार डिवाइडेड बाय एक लाख बीस हजार इंटू हंड्रेड परसेंट। ठीक है जी, तो अगर हम यहाँ पर देखते हैं कि भाई हमारे पास क्या आंसर्स बनते हैं, तो तीन हजार डिवाइडेड बाय एक लाख बीस हजार इंटू हंड्रेड पहला जो है वो आपके पास बन रहा होगा ढाई परसेंट, ठीक है? दूसरा आपके पास एक हज़ार डिवाइडेड बाई एक लाख बीस हज़ार, ये बन रहा होगा तकरीबन zero point eight three percent, zero point eight three percent, और तीसरा छह हज़ार डिवाइडेड बाई एक लाख बीस हज़ार इंटू वन हंड्रेड, यानी कि ये बन रहा होगा पाँच परसेंट। सर ये बताता क्या है? देखिए ढाई परसेंट का मतलब है two point five over one hundred, यानी कि वो ये कहता है कि हर सौ रुपए के सेल्स रेवेन्यू में से ढाई रुपया आपका जो है वो रेंट में चला जाता है। अगर आप सौ रुपए की चीज बेचते हो या सौ रुपए का सेल्स रेवेन्यू होता है तो ढाई रुपया आपका सेल्स रेंट में चला जाता है। पॉइंट एट थ्री आपको ये बताता है कि हर एक रुपए की सेल्स में से या हर सौ रुपए की सेल्स में से हर सौ रुपए की, क्योंकि परसेंटेज का निशान है ना, सौ में से पॉइंट एट थ्री जो है वो आपका इलेक्ट्रिसिटी के बिल में चला जाता है। ये जो एक लाख बीस हजार होते हैं, एक लाख बीस हजार में से ढाई परसेंट, एक लाख बीस हजार का अगर आप ढाई परसेंट लोगे, एक लाख बीस हजार का अगर आप ढाई परसेंट लोगे तो तीन हजार बनेगा। या हर सौ रुपए की सेल्स में से ढाई रुपया इधर चला जाता है। हर सौ रुपए की सेल्स में से point eight three rupees electricity में चला जाता है और हर सौ रुपए की सेल्स में से पांच रुपए डिस्ट्रीब्यूशन की कॉस्ट में चला जाता है। तो इसमें हमें फायदा क्या होता है, इसमें हमें ये पता चल जाता है कि भाई कौन सा ऐसा एक्सपेंस है जो मेरे सेल्स रेवेन्यू का एक सिग्निफिकेंट या सबसे ज्यादा परसेंटेज है और इसको कम करने की जरूरत है, ठीक है ना। अच्छा, इसी तरह से कभी कभार ऐसा हो सकता है कि cost of goods sold divided by sales revenue भी कैलकुलेट किया जाता हो, जो कि इस केस में हमारे पास क्या बनेगा, इस केस में हमारे पास सिक्सटी थाउजेंड डिवाइडेड बाय एक लाख बीस हजार रुपए बनेगा और ये आ रहा होगा आपका कितना परसेंट, या आपका आ रहा होगा फिफ्टी परसेंट, यानी कि फिफ्टी ओवर वन हंड्रेड। यानी कि अगर मैं सौ रुपए की चीज बेचता हूं तो पचास तो उसका कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड होता है, हर सौ की सेल्स में से पचास कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड होता है, या कि यानी कि कह सकते हो कि जो चीज सौ की बेचते हो वो पचास की खरीदी जाती है, आधे दाम में खरीदी जाती है। और ऐसा ही है ना, जो एक लाख बीस हजार की चीजें बेची हैं वो आई कितने में थी, सिक्सटी में आई थी, तो आपने उसको बेचा और फिर आपने सिक्सटी थाउजेंड का ग्रॉस प्रॉफिट कमाया। अच्छा जी, फर्दर आगे चलते हैं। अगेन ये रेशियो इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपको आना चाहिए, इसलिए मैंने डिस्कस कर लिया। इसके बाद हम आ जाते हैं एसेट टर्नओवर पर। एसेट टर्नओवर का रेशियो कैसे कैलकुलेट होता है? एसेट टर्नओवर के रेशियो का फॉर्मूला दिया हुआ है sales revenue divided by capital employed. मेरे ख्याल में यहाँ पर इस वीडियो को एंड कर कर और इसके पार्ट टू में एसेट टर्नओवर को डिस्कस करता हूँ और अपनी डिस्कशन को आगे लेकर जाता हूँ। यहाँ तक मैंने जो है वो कोशिश करी कि कम से कम टाइम में ज्यादा से ज्यादा कवरेज करें। अगली वीडियोस में रेशियोज को मजीद डिस्कस करते हैं। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज।